जय हिंद, Bundelkhandnews24 में आपका स्वागत है। आइए बढ़ते हैं झांसी से कुछ मुख्य खबरों की ओर।
11 दिसंबर 2022 को यूपी एसटीएफ की टीम ने आशियाना क्षेत्र में एक घर में छापा मारा। दूसरी मंजिल पर पहुंचते ही टीम को एक बहुत बड़ा मीटर लैब दिखा, जहां 578 बिजली के डिजिटल मीटर, 200 से ज्यादा सिरिंज, पाँच चिप और पैंसठ रिमोट बरामद हुए। दरअसल यहाँ स्मार्ट मीटर में शार्प तरीके से चिप लगाने और उसे रिमोट से कनेक्ट करने का काम किया जाता था। छापेमारी में एसटीएफ ने रमन, अर्जुन, सतीश, अली, सोनू नाम के आरोपियों को गिरफ्तार किया है। लेकिन उस लैब का मालिक और गैंग का मास्टरमाइंड पवन लाल अभी फरार है और उसकी तलाश जारी है। बिजली चोरी का ये कोई पहला मामला नहीं है। यूपी यूपी ईआरएस के मुताबिक पिछले पाँच सालों में बिजली चोरी के तीन लाख तीस हजार से ज्यादा मामले सामने आए हैं, लेकिन ये ताज़ा मामला हैरान करने वाला है। एसटीएफ के प्रभारी एसएसपी विशाल विक्रम सिंह ने बताया कि गैंग के सदस्य विद्युत उपकेंद्रों के बाहर अपने ग्राहकों को तलाशते थे। जो ग्राहक अपने घर में नया मीटर लगवाना चाहते थे, ये कम बिजली बिल आने का लालच देकर अपनी बातों में फंसा लेते थे। इनका संपर्क शहर के कई इलेक्ट्रिशियन से भी था, जो इन्हें ग्राहक दिलाते हैं। ग्राहक दिलाने और मीटर से छेड़छाड़ में विद्युत विभाग के कर्मचारियों के नाम पर भी जांच चल रही है। ग्राहक मिलते ही ये गैंग उनके घरों, यहां तक कि फैक्ट्रियों तक के मीटर निकालकर लैब में लाते थे। पूछताछ में गैंग के मेंबर्स ने बताया कि मीटर में छेड़छाड़ करने से पहले सिरिंज से एसिड डालते हैं, इससे उसकी बॉडी आसानी से खुल जाती थी। किसी तरह की छेड़छाड़ समझ नहीं आती थी।